नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel में। दोस्तों, इस वीडियो में हम महायोगी गोरक्षनाथ विश्वविद्यालय के सत्र 2023-24 के लिए अलग-अलग कोर्स के फीस के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप भी जानना चाहते हैं कि यहाँ पर अलग-अलग कोर्स के लिए पूरे एक साल का कितना फीस लगता है तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आइए बिना देरी किए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, यूनिवर्सिटी के अलग-अलग कोर्स की जो फीस है ये आपको ब्राउज़र में मिल जाएगा, यानी कि जो प्रॉस्पेक्टस रिलीज किया गया है 2023-24 का, जब उसे आप डाउनलोड करेंगे और पेज नंबर 19 पर जाएंगे तो वहाँ पर सभी प्रोग्राम के डिटेल्स और साथ ही साथ उसकी फ़ीस की भी डिटेल वहाँ पर देखने को मिल जाएगी। तो चलिए अब शुरुआत करते हैं और एक एक कोर्स की यहाँ पर फ़ीस की बात करते हैं। तो दोस्तों, जो सबसे पहला कोर्स है वो है BAMS, यानी कि bachelor of Ayurvedic medicine and surgery. देख सकते हैं आप, इसका ड्यूरेशन भी दिया गया है जो कि है साढ़े पाँच साल का कोर्स। टोटल सीट भी है यहाँ पर जो कि है हंड्रेड सीट्स। इसके साथ ही साथ यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी दिया गया है जो कि ten plus two with physics, chemistry and biology. I think ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको पता होगा। फ़ीस की बात करें तो आप देख सकते हैं जो फीस है यहाँ पर वो है दो लाख पैंसठ हज़ार आठ सौ रुपये और पूरे एक साल का फ़ीस है, यानी कि आपको फर्स्ट ईयर में दो लाख पैंसठ हज़ार आठ सौ रुपये फ़ीस पेमेंट करना होगा। तो ये रही बात BAMS course की। अब चलिए अगले कोर्स की बात करते हैं। अगला कोर्स आप देख सकते हैं जो कि है ANM का कोर्स। दो साल का कोर्स है ये, टोटल सौ सीटें हैं। जो फीस है एक साल का वो है इकसठ हज़ार पाँच सौ रुपये। इसी तरीके से आप देख सकते हैं GNM का कोर्स। तो GNM course के लिए जो टोटल फीस है वो है अट्ठासी हज़ार पाँच सौ रुपये। ये तीन साल का कोर्स होता है। टोटल सीट भी आप देख सकते हैं जो कि है हंड्रेड। वहीं आगे आप देख सकते हैं BSc nursing का जो कोर्स है इसके लिए जो टोटल फीस है एक साल का वो है एक लाख पाँच हज़ार रुपये। अगला कोर्स है पोस्ट बेसिक BSc nursing. तो पोस्ट बेसिक BSc nursing के लिए जो फीस है वो है एक लाख पाँच सौ रुपये। MSc nursing के लिए जो टोटल फीस है एक लाख तीस हज़ार रुपये पर ईयर। तो ये तो हो गई नर्सिंग कोर्स के फ़ीस की बात। अब देख लेते हैं पैरामेडिकल के कोर्सेज़ की कितनी फ़ीस है यहाँ पर। तो सबसे पहले अगर हम बात करें डिप्लोमा इन ऑप्टोमेट्री, तो इसके लिए जो टोटल फीस है वो है तीस हज़ार रुपये per year. Diploma in anaesthesia and critical care technician, इसके लिए टोटल फीस है पचपन हज़ार रुपये पर ईयर। आगे आप देख सकते हैं diploma in orthopaedic and plaster technician, इसके लिए जो आपको पर ईयर फीस पे करना होगा वो है पचपन हज़ार रुपये। इसी तरीके से आप देख सकते हैं diploma in lab technician, diploma in emergency and trauma care technician, diploma in dialysis technician, in course के लिए भी जो टोटल फीस है वो है पचपन हज़ार रुपये पर ईयर, यानी कि एक साल में आपको पचपन हज़ार रुपये फीस पे करना होगा।
तो दोस्तों ये था फैकल्टी ऑफ पैरामेडिकल के कोर्सेज़ की फ़ीस। अब चलिए देख लेते हैं faculty of allied health sciences के अंतर्गत जो भी कोर्स हैं उसकी फ़ीस क्या रहने वाली है। तो इसके अंतर्गत आप देख सकते हैं यहाँ पर कई कोर्स हैं, जैसे कि certificate in tools and techniques of cells and molecular biology, इसी के साथ साथ यहाँ पर diploma in tools and techniques of biotechnology, BSc biotechnology, BSc honours research biotechnology, ये जितने भी कोर्स हैं इसके लिए जो टोटल फीस है वो है पच्चीस हज़ार रुपये पर ईयर। इसके साथ ही साथ आगे आप देख सकते हैं एमएससी बायोटेक्नोलॉजी, इसके लिए भी जो फीस है पूरे एक साल का वो है पच्चीस हज़ार रुपये। अगर अगले कोर्स की बात करें जो कि है पीएचडी इन बायोटेक्नोलॉजी, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर पूरे तीन साल का फ़ीस अलग-अलग यहाँ पर दिया गया है। फर्स्ट ईयर का जो फीस है आप देख सकते हैं वो है एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये, सेकेंड ईयर का जो फीस है वो है एक लाख रुपये और थर्ड ईयर का जो फीस है एक लाख पचास हज़ार रुपये। इसके बाद आगे आप देख सकते हैं डिपार्टमेंट ऑफ मेडिकल माइक्रोबायोलॉजी, इसके अंतर्गत जो कोर्सेज़ हैं उसकी जो फीस है यहाँ पर दी गई है। जैसे कि कोर्स हैं certificate in microbial techniques, diploma in microbiology lab technology, BSc medical microbiology, BSc honours या रिसर्च मेडिकल माइक्रोबायोलॉजी। इन सभी कोर्स के लिए जो टोटल फीस है वो है पच्चीस हज़ार रुपये पूरे एक साल का। इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर जो कोर्स है वो है एमएससी मेडिकल माइक्रोबायोलॉजी। तो एमएससी के कोर्स के लिए जो टोटल फीस है वो है सत्तर हज़ार रुपये पूरे एक साल का। इसके अलावा आगे आप देख सकते हैं यहाँ पर डिपार्टमेंट ऑफ मेडिकल बायोकेमिस्ट्री, इसके अंतर्गत जितने भी कोर्सेज हैं उसके लिए जो टोटल फीस है साल भर का आप देख सकते हैं पच्चीस हज़ार रुपये है। और इसके अंतर्गत कौन-कौन से कोर्स आ रहे हैं आप यहाँ पे देख सकते हैं। Certificate in clinical biochemistry, diploma in tools and techniques in medical, BSc medical biochemistry, BSc honours और रिसर्च मेडिकल बायोकेमिस्ट्री। तो ये सभी जो कोर्सेज हैं वो डिपार्टमेंट ऑफ मेडिकल बायोकेमिस्ट्री के अंतर्गत आते हैं और टोटल जो फीस है साल भर का वो जैसा कि मैंने बताया पच्चीस हज़ार रुपये है। इसके साथ ही साथ अगर एमएससी के कोर्स की बात करें यानी कि एमएससी मेडिकल बायोकेमिस्ट्री, तो इसके लिए जो टोटल साल भर का फीस है वो है सत्तर हज़ार रुपये। इसके अलावा आप देख सकते हैं पीएचडी इन मेडिकल बायोकेमिस्ट्री, इसके लिए भी पूरे तीन साल का फ़ीस दिया गया है। फर्स्ट ईयर में जो फीस लगेगा आपका एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये, सेकेंड ईयर में जो फीस है वो है एक लाख रुपये, थर्ड ईयर की जो फीस है आप देख सकते हैं यहाँ पर एक लाख पचास हज़ार रुपये। तो ये रही बात फैकल्टी ऑफ मेडिकल बायोकेमिस्ट्री के अंतर्गत आने वाले कोर्स के फ़ीस की। अब चलिए फ़ीस की डिटेल देख लेते हैं faculty of agricultural sciences and allied industries के कोर्सेज़ की। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो कोर्स है वो है बीएससी ऑनर्स एग्रीकल्चर, जो कि चार साल का कोर्स है और पूरे एक साल का जो फीस है वो है पचास हज़ार रुपये।
और इसमें जो टोटल सीट है आप देख सकते हैं वो है साठ। अब एग्रीकल्चर कोर्स के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर अब कोई भी कोर्स नहीं बचा है। आई थिंक हमने सभी कोर्स के फ़ीस की बात कर लिया है। और दोस्तों यहाँ पर जो भी फ़ीस मैंने आपको बताया वो पूरे एक साल का है, तो इसमें कोई कन्फ्यूज़न नहीं होना चाहिए। और कई लोग कन्फ्यूज़ रहते हैं कि एडमिशन फ़ीस क्या है, तो ये जो पूरे एक साल का फ़ीस आपको बताया गया है यही एडमिशन फ़ीस है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने जिस भी कोर्स के लिए फॉर्म अप्लाई किया है उस कोर्स की फ़ीस की डिटेल आपको मिल गई है। दोस्तों यहाँ पर जो भी कोर्सेस हैं उनके फ़ीस को अगर आप देखेंगे तो हो सकता है आपको लगे कि ये फ़ीस बहुत ज़्यादा है, और वाकई में फ़ीस ज़्यादा है। इसके पीछे रीज़न ये है कि ये जो यूनिवर्सिटी है ये एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी है और इसीलिए यहाँ पे जो कोर्सेज़ हैं उसकी फ़ीस इतनी ज़्यादा है। और दोस्तों ये काफ़ी हद तक संभावना है कि बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जिनके लिए ये फ़ीस बहुत ही ज़्यादा है, वो पेमेंट नहीं कर सकते। तो मैं उन सभी लोगों को सजेस्ट करूंगा कि आप अटल बिहारी वाजपेयी मेडिकल यूनिवर्सिटी का फॉर्म ज़रूर भरिएगा और वहाँ पे ट्राई कीजिए कि आपका अच्छे मार्क्स आएँ, जैसे कि आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिले जहाँ पर फीस आपको कम पे करना होगा। तो दोस्तों आई होप ये फ़ी स्ट्रक्चर से रिलेटेड आपको वीडियो अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर फिर भी आपके मन में कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, या फिर आप मुझे डायरेक्ट मैसेजेस भी कर सकते हैं, जिसके लिए आपको इंस्टाग्राम को फॉलो करना होगा। सभी ज़रूरी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो फिलहाल आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। मैं मिलता हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।